नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 25 मार्च 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शुक्रवार का है, कृष्ण पक्ष की आठवीं तिथि है, नक्षत्र मूल है, योग वरिया है। दिन का जो करण है वो बाल है और जो रात का करण है वो कौलव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा सुबह सात बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर नौ बजकर तीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से लेकर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर ग्यारह बजकर एक मिनट से लेकर बारह बजकर तैंतीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर तीन बजकर छत्तीस मिनट से लेकर पांच बजकर आठ मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन धनु राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा हर्षल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार रवि के साथ केंद्र योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है, आपके नवपंचम योग करने जा रहा है और आपके व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी होगा। खास करके आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। पिछले दो तीन दिनों से जो भी स्ट्रेसफुल टेंशन वाली बातें आपके साथ हो रही थी या फिर जो भी आपका कार्य क्षेत्र उससे रिलेटेड भी छोटी मोटी बातें हो रही थी, उससे आप आज आप थोड़ा बाहर निकलोगे। आज आपका जो मूलभूत तत्व है जोश, वो आज आज आप में दिखाई देगा। तो दिन काफी अच्छा है, लेकिन अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं वहां पर छोटी मोटी बातें हो सकती है, लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आज के दिन आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफी अच्छी बनती है। तो कुल कुल मिला के देखा जाए तो आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय या फिर काम बिल्कुल भी नहीं करना।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उस प्रकार आपके भाग्य आपके लाभ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफी अच्छी बनती है। उसी प्रकार आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं करना। अगर करते हो तो वो पूरे होने में सम, तो वो पूरे होने की संभावना थोड़ी कम दिखाई दे रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहे। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर के जो काम है वो आपके पूरे होते हुए नजर आएंगे। अगर आप जॉब ले तो आज आज के दिन आपको जॉब वगैरह मिलने की संभावना काफी अच्छी बनती है। सबसे महत्वपूर्ण बात, जो भी आपका कार्य क्षेत्र वहां पर आपके काम की सराहना काफी अच्छी हो सकती है। सिर्फ आज के दिन आपके जो खर्चे होंगे उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। राशि के भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी महत्वपूर्ण काम है वह आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो। आज के दिन आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं जो कि आपके कार्य क्षेत्र से रिलेटेड करते होंगे, या फिर जो भी आप किसी समस्या से अगर गुजर रहे हो तो उसके संदर्भ में कुछ अच्छे इंट्यूशंस, अंत प्रेरणा जिसे हम कहते हैं, वो आपको आ सकती है, जिसके आधार पर आप अगली सोच या फिर आगे क्या करना होगा उसके संदर्भ में फ्यूचर के बारे में कुछ अच्छी बातें उभर कर सामने आ सकती है। उसी प्रकार स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा सा ध्यान दीजिए। पिछले करीबन सात आठ दिनों से आपके जो स्वास्थ्य है उसके बारे में अगर कोई प्रॉब्लम आपको आ रहा है तो उसके संदर्भ में आज के दिन थोड़ा आपको ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड अच्छी बातें होगी। सबसे महत्वपूर्ण बात, आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। लेकिन पिछले करीबन सात आठ दिनों से आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो थोड़ा सा आपके ऊपर हावी हो रहे हैं, तो उसके संदर्भ में कुछ अनुभव आज के दिन आपको आ सकते हैं। लेकिन मोटे तौर पर एक देखा जाए तो आज का जो दिन है काफी मायनों में शांततापूर्वक बीत सकता है।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग, नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसके सिलसिले में कहीं बाहर घूमना फिरना पड़ सकता है, लेकिन जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। उस प्रकार आपके वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी हार्मनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। सिर्फ आज आपको जो इनकम जिसे हम कहते हैं प्रत्यक्ष लाभ तो नहीं मिलेंगे, लेकिन काम जरूर पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज के दिन आप थोड़ा बिजी साबित हो रहोगे। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में, आपके पंचम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए अनपेक्षित लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। जो भी आपका कार्यक्षेत्र उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें हो सकती है, लेकिन आज के दिन खर्चे के जो खर्चे के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप के पंचम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो बहुत अच्छा दिन है आज। आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। पिछले कई दिनों से जो बातें हैं वो जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं हो रही थी, लेकिन आज का जो दिन है पूरी तरह से अलग साबित होगा, जिसकी वजह से आज आपका जो दिन है वो भी काफी अच्छे तरीके से कटेगा। सिर्फ घर के जो लोग हैं, खास करके जो पुरुष वर्ग है, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन इससे कुछ ज्यादा इंपैक्ट आपके लाइफ पर या फिर दिन पर नहीं पड़ेगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो रिलेशनशिप वो काफी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। आज के दिन आपके जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो। सिर्फ आपका जो स्वास्थ्य है उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। कुल मिलाकर देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड जो भी काम है जो कि नहीं पूरे पूर्ण हो रहे हैं, आज के दिन अनपेक्षित तौर पर वह पूरे होते हुए नजर आएंगे। बहुत अच्छा दिन है। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफी अच्छी बनती है, लेकिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकते हैं, बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा के नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में आपकी के राशि में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो दिन बहुत ही अच्छा है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है, है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें आज के दिन होने की संभावना काफी अच्छी बनती है, जिसकी वजह से आपका जो मूड होगा वो भी काफी अच्छा देखा जाएगा। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर आपको कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छा अनुभव आ सकता है। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो, आज का दिन आपके लिए लकी डे साबित हो सकता है। जो भी आप इन्वेस्ट करोगे, जो भी आप अनुमान लगाओगे वो सही साबित होते हुए नजर आएंगे। थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना आवश्यक होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 25 मार्च 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको यह राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।